मॉस्को से गोवा आ रही रूसी एयरलाइन एजाडीयूआर की फ्लाइट में सोमवार रात बम होने की सूचना मिली थी। देर रात पहुंची एनएसजी की टीम ने 10 घंटे तक फ्लाइट, यात्रियों और क्रू मेंबर्स के सामान की तलाशी ली, लेकिन तलाशी में न तो बम मिला और न ही कुछ संदिग्ध मिला। बम की खबर झूठी निकली। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मंगलवार सुबह साढ़े दस से ग्यारह बजे के बीच फ्लाइट गोवा के लिए उड़ान भरेगी। फ्लाइट में बम की खबर मिलने के बाद फ्लाइट की गुजरात के जामनगर में इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई थी। इसके चलते रात भर जामनगर एयरपोर्ट पर अफरा तफरी रही। बम निरोधक दस्ता, गुजरात पुलिस और फायर ब्रिगेड सूचना मिलते ही एयरपोर्ट पर पहुंची थी। दो सौ चवालीस यात्रियों और क्रू मेंबर को फ्लाइट से उतारा गया। इसके बाद से वे एयरपोर्ट पर इंतजार कर रहे थे। फ्लाइट सोमवार दोपहर साढ़े बारह बजे मॉस्को से गोवा के लिए उड़ी थी। रात साढ़े नौ बजे के आसपास फ्लाइट में बम होने की खबर मिली। जब तक फ्लाइट भारतीय एयर स्पेस में प्रवेश कर चुकी थी। यह जानकारी मिलते ही सुरक्षा एजेंसी अलर्ट पर आ गई। इसके बाद फ्लाइट को नजदीकी एयरपोर्ट जामनगर उतारने का फैसला किया गया। 20 मिनट बाद रात नौ बज के पचास मिनट पर फ्लाइट की लैंडिंग हुई। 10 बजे तक सभी यात्रियों को प्लेन से सुरक्षित उतार लिया गया। फ्लाइट को रात 11 बजे गोवा पहुंचाना था।